हलो दोस्तों कैसे हैं आप सबी लोग एक बार फिर से स्वागत करते हैं अपने इस न्यू ब्लॉग में तो भाईया सुनिए यह हमारा फोर्थ ब्लॉग है लखनौ का और आज हम आपको गुमाएंगे घंटा घर, कुडिया घाट और इंद्रा टैम जो की बहुत ही प्यारा प्लेस है लखनौ के अंदर तो वीडियो के इंड तक आप लोग बने रहेगा क्योंकि इस वीडियो में बहुत ही ज़ाद आपको मज़ा आने वाला है तो हमारी जरनी स्टार्ट होती है लखनौ के सबसे बड़े उबर बिस से और भाई साब ओबर बिस से नीचे उतरते ही आपको दिखेगा नवाबो के सहर लखनौ का घंटा घर जो की भारत का सबसे उचा घंटा घर है और भाईया इसका निर्मार उस दौर में हुआ था जब लोगों के पास समय पता करने की कोई साधन नहीं थी इसलिए गंटा घर का निर्मार किया गया था तो भाईया म्यूजिक के साथ गंटा घर को घूम लीजिए फिर आपको हम घुमाते हैं लखनौ का कुडिया घाट लेकिन उससे पहले मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ सो अभी हम लोग से निकलने के बाद यह देखिए अभी इस टाइम है घंटागर में और भाई-साभ यहां का लोगिशन बहुत ही प्यार लग रहा है और आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है वो आज हम लखनौ को पूरे चीजर के से ट्रेवल करेंगे लखनौ में कर दो आज है और आज हम लग देखिए अभी आज है हाँ भाया तो घूम लिए घंटागर कैसा लगा आपको घंटागर लखनव का कमेंट करके हमको जरूर बताईएगा तो चलिए अब घूमाते हैं हम आपको कुडिया घाट कुडिया घाट के अगर हम बात करें तो ये एक धार्मिक प्लेस है जहाँ पे लोग पूजा पाट करने के लिए आते रहते हैं और इसकी खासियत यह है कि ये गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है और सामने जो नदी आपको दिख रही है वो है गोमती नदी अगर लोकेशन की बात करें तो ये लखनव में हुसेनाबाद में पढ़ता है और कुडिया घाट घूमने के बाद हम पहुचें इंदरा टैम जो की इस टाइम लखनव का टूरिस्ट पेस बना हुआ है और भाई साब वहाँ बहुत सारे लोग आ रखे थे ये डैम को देखने के लिए क्योंकि इस डैम में बहुत टाइम बाद इतना जादा पानी आ रखा था और अगर पानी की मात्रा से देखा जाए तो इंदरा टैम भारत का सबसे बड़ा टैम है और इसको बनाया गया था 1992 में और इस डैम की खासियत की बात करें तो इसके उपर नहर का पानी बहता है जबकि डैम के नीचे गुमती नगर का पानी बहता है मतलब गुमती नदी के उपर से नहर गुजरती है जो की अपने आप में एक अजूबे से कोई कम नहीं है तो भाई साब आज की इस वीडियो में मैं आपको तीन प्लेस ऐसे सी दिखाया हूँ जो कि लखनों में बहुत ही अच्छी प्लेस है घंटागर, कुडियागात और इंद्रा टैम आज के टाइम में और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज आप लोग में चनल को सस्क्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी कैसी जिन आपनागर कि आपको अच्छी लगी कैसी ले ख़ुआएगा और करोश्रा-च्छी लेंगी